प्रेग्नेंसी से जुड़ी सभी जानकारी वाले वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें उमनिया यूट्यूब चानल और बेल आइकॉन दबाएं ताकि आप कोई भी नया वीडियो मिसना करें नमस्कार, उमनिया में आपका स्वागत है मेरा नाम डॉक्टर वर्षा टेक लेकर है और मैं गाइनेकलोजिस्ट हूँ तीस साल से इस शेटर में मैं कारे रत हूँ गर्भवती महिलां का एक बहुत सामाने से सवाल है कि उनका जो रोज का काम काच कर सकती है या नहीं कर सकती है अपसर डॉक्टर जब तक कुछ खास कंडिशन नहों तब तक गर्भवती महिला को अपना रोजबना का काम करने की सलाव जरूर दें कुछ एक चीज़े हैं जिनको आपको ठान वे रहाए पहला भारी सामान नकिलाने दूसरा पांच किलो से ज्यादा बजन न उठाए जैसे बड़े बच्चे को खाना या कोई सामान से प्राववा थैला या सुपकेस उठाना इससे बच्चे कई बार जब हुम रोज के काम करते हैं तो उसके कमिकल्स यूज करते हैं जैसे सपाई के एजेंट्स, क्लीनिग एजेंट्स, ब्लीज वाले बदार, पिनाई इस तरह के केमिकल्स के उप्योज से बचें क्योंकि कई बार इससे निकलने वालत हुआ आपके लिए और बच्छी के लिए उपक्सान पहुंचा सकता जब भी घर से बाहर निकले काम काश के लिए तक तक घर की किसी सद्धेसे को आप कहा है इस बार इस बात को जरूर मूँ को बता दे कई बार ऊपर चड़ने यानि ऊपर चड़ने के काम ले च्छत की सफाई या कोई चीज उपर से निकालना हो या पंपो की सफाई इस तरह काम करने के लिए आप स्थूल या सीड़ी पे चड़ने ने प्रेग्नेंसी में सेंटर ओब्राइपीश हो जाता है इससे आपका संतुलब इवर सकता है इस थार इसी तरह के उतने वाले कामा या जहां संतुलं बिगड़ेगा ऐसे काम आप निस्चिज वब से ना करेगा तो प्रेग्नेंसी में रोज-मरा की काम करने में कोई रूपसान नहीं ग्यास के साथ खड़े रहने में भी आपको साख भानी परते चलिए कि उलंबे समय तक ग्यास के सामने खड़े रहे के बनाने वाले कजा ना बनाए तो अच्छा है ऐसे बच्ण बनाए जो बनाने में आसान हो+, और जल्दी से साकि अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे जरूर लाइक करें और शेर करें अन्य वहिलाओं के साथ कर्भावस्ता संबंदी सारी चांदकारी के लिए और डॉक्टर अडवाइस के लिए डाउनलोड करें ओमनिया आप इसका लिंक आपको ओमनिया चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा